जोनला जो कहिना है कहन दाओ वो खर कहे ले हमार कहीं भी गड़ने वाला थोड़े है ये तो समय समय के बात है न अब समय सब के बदल थे फिर सर्थ एक खवे कि मेहनत करते रहा बे मतलब कि यहाद के उंगली मा रेखाला नहीं बना है बहुत मेहनत लगे है वो उपर वाले ला ये रेखा बना मब ता हमर जिन्दगी के मौर्मा बहुत उतार चड़ावा है ता एक खर मतलब यह नहीं है कि हमला रुकना है फिर कोई इंसान लम हाँ वो हद तक तूटर देखे होना जिनत तक बस सुस्ते रिज़ते एक सिंपल से कहानी बताओ और पता नहीं मैं सही तरीका से एक्स्प्लेन कर पहाँ कि नहीं शुरुआत एक आम की पेड़ लेकर हूं आम की पेड़ साल मा बस एक के बार फर थी ता आम की पेड़ मा मौर तो सबें जन्दिके हो आमा की मौर ता ओ आमा की मौर हर एक सुन्दर आम लचनम दे थे कोन हलात मा आंधी तूफान आउ किसमत की जखुरा ऐसे पढ़ थे ना कि कुछ गीने चुने आम हर बसना पेड़ मारी जथे था जैसे तेसे तो धीरे-धीरे बढ़ जथे अब एक बात कहाँ एक आमला आम बना बना बहुत मुश्किल के सामना करेला पड़ते जैसे हमर जिंदकी है रंग रंग के दाना बाना चार चुदा चुबिस ऐसा नहालात मा एक इंसान तूड़ चे थे लेकिन ये बात ला सुनके वो आगे बढ़ जथे ना थेने असल माइने मा एक हीरो ए तरा कुछ गिने चुने आम ही ना पेण मा रहे थे आओ पक थे आओ ओ आम के स्वादला कहा कही बे घर मा पकोए कच्चामला कही बे आओ पेण के पके आमला कही बे ना तो मा जमिन आसमान के फर्क है बाकी वो भी एक आमे आओ घर मा रखे आम भी आमे तो फर्क बस इतना है कि वो हर दुनिया के हर एक बात लग सुनके ना आगे बढ़ गे आओ सिख के नया जिन्दगी जीना तो कुन कुन नया जिन्दगी जीना सिखिया मोला पता हो जय जोहार झाल